Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ eggless red velvet cake, जिसको हम वैलेंटाइन डे पर बना सकते हैं। ये वैलेंटाइन डे के लिए एकदम परफेक्ट है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए फिर इस रेड वेलवेट केक को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम केक के लिए बैटर तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक बाउल में मैं ऐड करूंगी एक चौथाई कप प्लस दो टेबल स्पून बटर। और बटर को हमें रूम टेम्परेचर पर लेना है, नहीं तो बटर बहुत ज़्यादा ठंडा हो और ना ही मेल्टेड। तो आप देख सकते हो बटर अच्छा सॉफ्ट है। और साथ ही में मैं बटर के साथ ही बाउल में ऐड कर रही हूँ ये एक कप पाउडर शुगर यानी कि पिसी हुई चीनी। और अब एक हैंड विस्कर या फिर इलेक्ट्रिक बीटर की सहायता से इन्हें हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये अच्छा सॉफ्ट और क्रीमी ना हो जाए। शुरू में आपको इसको मिक्स करने में प्रॉब्लम होगी, लेकिन जैसे जैसे बटर पिघलता है तो ये आसानी से मिक्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हो ये अच्छा क्रीमी हो चुका है। तो अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये एक कप बटर मिल्क, और बटर मिल्क डालकर हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। बटर मिल्क या फिर आप प्लेन छाछ का यूज भी कर सकते हो, लेकिन आपको मसाले वाली छाछ का इसमें यूज नहीं करना है। तो अब मैंने बटर मिल्क को भी इसमें मिक्स कर लिया है और अब हम इस स्टेज पर इसमें ऐड करेंगे ड्राई इंग्रेडिएंट, और उनको हम हमेशा की तरह छान कर ऐड करेंगे। तो छलनी में मैंने ऐड किया है डेढ़ कप ऑल पर्पज़ फ्लावर यानी कि मैदा, और छलनी में ही मैं ऐड कर रही हूँ ये डेढ़ टेबल स्पून कोको पाउडर जो कि अनस्वीटेड है। और साथ ही में हम ऐड करेंगे एक टीस्पून बेकिंग पाउडर और एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। और उसके बाद इन सारी चीज़ों को हम छान लेंगे और छान कर हम अपने वेट इंग्रेडिएंट में अच्छे से मिक्स करेंगे। और आप देख सकते हो मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से छान लिया है। तो इसको मिक्स करने से पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ टीस्पून वनीला एक्सट्रैक्ट या फिर आप वनीला एसेंस किसी का यूज भी कर सकते हो। और साथ ही मैं कलर के लिए ऐड करूँगी रेड जेल फूड कलर। और अब इन सारी चीज़ों को हम विस्कर से अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक जब तक कि ये अच्छे से लम्स फ्री बैटर ना बन जाए। और अगर इसको मिक्स करने के बाद आपको लग रहा है कि बैटर बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, अभी भी ये एकदम परफेक्ट नहीं है, तो आप इसमें थोड़ी सी छाछ या फिर थोड़ा सा दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और बिल्कुल लास्ट में जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए तो हमें इसमें ऐड करना है ये दो टीस्पून लेमन जूस यानी कि नींबू का जूस, या फिर आप विनेगर का यूज भी कर सकते हो। और लेमन जूस या विनेगर आप जिसका भी यूज कर रहे हो उसको डालकर बस हमें इसे स्पैचुला से ऐसे कट एंड फोल्ड मेथड से अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमें इसे अब बहुत ज़्यादा मिक्स बिल्कुल भी नहीं करना है। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारा केक का बैटर बनकर तैयार है। तो अब इस केक बैटर को हम केक टिन या केक पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये मैंने सिक्स इंच के दो पैन लिए हैं और इस बैटर को हम इक्वली दोनों पैन में डाल देंगे और इसको डालकर हम चार से पाँच बार इसको अच्छे से टैप करेंगे, जिससे कि इसमें जो भी एयर बबल्स होंगे वो निकल जाएंगे और फिर हमारा केक अच्छा स्पंजी बनेगा।
और अगर आपके पास सिक्स इंच के पैन नहीं है तो आप इसको एट इंच की एक पैन में भी बेक कर सकते हो। तो मैंने पैन को ओवन में रख दिया है और ओवन को मैंने पहले ही तीन सौ पचास डिग्री फ़ारेनहाइट पर प्री हीट कर लिया था। और अब केक को हम पैंतीस मिनट के लिए या फिर जब तक जब तक कि केक अच्छे से बेक ना हो जाए तीन सौ पचास डिग्री यानी कि एक सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पर बेक करेंगे। तो अब पैंतीस मिनट हो चुके हैं और केक अच्छे से बेक हो गया है। केक देखने में ही अच्छा बेक लग रहा है, लेकिन केक को चेक करने के लिए हम दो से तीन जगह ऐसे टूथपिक डालकर देखेंगे तो आप देख सकते हो टूथपिक एकदम क्लीन है। तो हम केक को निकाल कर बाहर रख लेंगे और जब केक पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसको डीमोल्ड करेंगे। तो केक पूरी तरह से ठंडा हो चुका है और अब हम केक को केक टिन से यानी कि केक पैन से बाहर निकाल लेंगे। और आप देख सकते हो कि कितना अच्छा स्पंजी हमारा केक बना है। और जो हमने बटर पेपर लगाया था उसको भी हम हटा देंगे। और जो केक की टॉप लेयर है जो कि थोड़ा सा हार्ड होती है और थोड़ा अनइवन है तो उसको हम कट करके अलग कर देंगे, लेकिन इस लेयर को हमें फेंकना नहीं है, इसको हम केक को डेकोरेट करने में यूज करने वाले हैं। तो मैं इस लेयर को साइड में रख दूंगी और उसके बाद केक को मैं दो लेयर में कट कर लूँगी। तो ऐसे ही मैं दोनों केक को दो दो लेयर में कट कर लूँगी, जिससे कि मुझे टोटल चार लेयर मिल जाएगी। आप चाहो तो ऐसे ही इन दो लेयर को केक में यूज कर सकते हो। तो मैंने केक को कट कर लिया है। तो अब इन लेयर्स को मैं साइड में रख दूंगी और जो हमने ऊपर की दोनों केक से लेयर कट की है उसके हम केक के लिए क्रम बना लेंगे। तो उसको आप ऐसे या तो ऐसे ही हाथ से तोड़ ले या फिर आप ग्रेटर की सहायता से ऐसे ग्रेट कर लें, जिससे कि बहुत ही अच्छा फाइन क्रम आपको मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो कि मैंने लेयर्स को अच्छे से ग्रेट कर लिया है जो कि हमने ऊपर से कट की थी। तो इस क्रम को मैं साइड में अब रख दूंगी और केक के लिए हम फ्रोस्टिंग तैयार करेंगे। और फ्रोस्टिंग बनाने के लिए मैं एक बाउल में ऐड कर रही हूँ दो सौ बारह ग्राम क्रीम चीज़। और क्रीम चीज़ डालकर हम क्रीम चीज़ को करीब दो मिनट के लिए इलेक्ट्रिक बीटर या हैंड विस्कर से ऐसे बीट कर लेंगे, जिससे कि क्रीम चीज़ अच्छी फ्रोथिंग हो जाएगी। और उसके बाद जब ये ऐसे अच्छे से क्रीमी हो चुकी है तो हम इसमें ऐड करेंगे ये एक चौथाई कप पाउडर शुगर यानी कि पिसी हुई चीनी। और चीनी डालकर भी हम इसको करीब एक मिनट के लिए ऐसे अच्छे से बीट कर लेंगे। तो हमारी क्रीम चीज़ अच्छे से तैयार है। तो मैं इसको साइड में रख दूंगी और एक दूसरे बाउल में ऐड करूंगी आधा कप हैवी व्हिपिंग क्रीम। और मैंने बाउल और हैवी व्हिपिंग क्रीम दोनों को ही पहले करीब तीस से पैंतीस मिनट पहले फ्रिज में रख दिया था, तो ये दोनों ही अच्छे ठंडे हैं। और अब इसको इलेक्ट्रिक बीटर से हम तब तक बीट करेंगे जब तक कि ये अच्छे से व्हिप ना हो जाए। तो इसको व्हिप करने में बस हमें तीन से चार मिनट लगेगी। तीन से चार मिनट बाद हमारी क्रीम भी अच्छे से व्हिप हो चुकी है। तो जो हमने अभी क्रीम चीज़ को व्हिप किया था तो उसको हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हम कट एंड फोल्ड मेथड से इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी क्रीम चीज़ की फ्रोस्टिंग बनकर तैयार है। तो अब हम केक को असेंबल करेंगे।
और केक को असेंबल करने के लिए मैंने केक स्टैंड पर एक लेयर रखी है और इसके ऊपर मैं ऐड कर रही हूँ सिंपल शुगर सिरप। इस सिंपल शुगर सिरप के लिए आप तीन चम्मच चीनी और तीन चम्मच पानी को आपस में अच्छे से मिला लें तो उसके बाद आपकी सिंपल शुगर सिरप बनकर तैयार हो जाएगी। और अब मैंने केक की इस लेयर को क्रीम चीज़ frosting से ऐसे अच्छे से कवर कर दिया है और अब इस दूसरी लेयर को हम इसके ऊपर रखेंगे और फिर से हम सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे। ऐसे हमें सारी ही लेयर्स पर सेम प्रोसेस रिपीट करना है। तो आप देख सकते हो कि मैं कैसे केक को असेंबल कर रही हूँ। तो बस आपको बिल्कुल ऐसे ही केक को असेंबल करना है। तो मैंने केक की सबसे ऊपर वाली यानी कि चारों लेयर को ऐसे रख लिया है और अब इसको हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा ऐसे स्मूथ करने के बाद करीब पंद्रह से बीस मिनट फ्रीजर में रख लें तो आप इसको और भी आसानी से डेकोरेट कर सकते हो। तो मैं अब केक को ऊपर से और साइडों से ऐसे चीज़ क्रीम से के साथ कवर कर दूंगी और उसके बाद हम इसको ऐसे ही स्मूथ कर लेंगे। तो आप देख सकते हो हमारा केक असेंबल हो चुका है और मैंने इसको अच्छे से क्रीम चीज़ frosting से कवर कर लिया है। तो अब हम केक को डेकोरेट करेंगे। और मैं इस केक को वैलेंटाइन डे के लिए बना रही हूँ तो मैं इस पर ऐसे बटर पेपर की सहायता से हार्ट बना लूँगी। आप चाहो तो हार्ट शेप के कुकी कटर से भी इसके ऊपर हार्ट बना सकते हो। और उसके बाद जो हमने क्रम्स तैयार किया था उसको हम इसके ऊपर डाल देंगे और जेंटली प्रेस कर देंगे और फिर हम इस बटर पेपर को बहुत ही केयरफुली निकाल लेंगे। और थोड़े से ब्रेड क्रम हम केक की साइडों में भी स्प्रिंकल कर लेंगे जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। आप चाहो तो केक को ऐसे ही रख ले या फिर इसको थोड़ा सा और अच्छा इन्हेंस करने के लिए आप कोई भी छोटे वाली नोजल ले या फिर बिना नोजल के भी आप हर्ट के चारों साइड ऐसे डिज़ाइन बना ले और कॉर्नर्स पे भी हम ऐसे डिज़ाइन बना लेंगे। आप केक को अपनी पसंद के अनुसार डेकोरेट कर सकते हो। और थोड़े से ब्रेड क्रम हम यानी कि केक के क्रम्स हम ऐसे साइडों में भी डाल देंगे और जो भी एक्स्ट्रा क्रम्स है उनको हम बाद में किचन पेपर की सहायता से क्लीन कर देंगे। तो हमारा एगलेस, सॉफ्ट, मॉइस्ट और बहुत ही ब्यूटीफुल रेड वेलवेट केक बनकर तैयार है। तो आप भी इस केक को बनाइए और आपका केक कैसा बनता है मुझे ज़रूर बताइएगा। और साथ ही में अगर ये आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।